Dear students welcome to my channel मैं कुछ दिनों से नोटिस कर रही हूँ कि आप लोग मेरे वीडियोस देख तो लेते हैं, लेकिन सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। अब जल्दी जल्दी जाओ और मेरे चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करो और शेयर करना भी मत भूल।
नमस्कार छात्रों। तो छात्रों, जिन्होंने पहले मेरे वीडियो नहीं देखे हैं पहले के तो वो पहले ज़रूर देख लें, क्योंकि उसमें मैंने पहले कभी परिचय, कभी पाठ परिचय और सवैया नंबर एक और दो, दोनों में व्यवहार्थ और प्रश्नों के उत्तर समझाए हैं। आज हम करेंगे तीसरे सवैये की, तीसरा सवैया क्या है? मोर पंखा सिर ऊपर राखियो, कुंज गुंज की माल घरे पहिराओगी, ओढ़ी पीतम्बर लै लुकटी, बन गोधन गवारिन संग फिरोंगी, भाव तो वोही मेरो रस खानी, सो तेरे कहे सब स्वांग करोगी, या मुरली मुरलीधर की अधरान धरी अधरा न धरूँगी। अब इस सवैये में जो है कठिन शब्द आए हैं, उनकी अपनी भाषा है ये, तो आपको समझ में नहीं आएगी, तो अभी Hindi में इनका अर्थ बता देते। मोर पंख, ये तो सभी को पता है, मोर के पंखों से बना मुकुट, मोर पंखा मीन मोर के पंखों से बना मुकुट, गुंज मीन गुंजा, दधूची, पीतम्बर मीन पीला वस्त्र, पीताम्बर पीला वस्त्र, लुकटी मीन छड़ी लाठी, गोधन मीन गायें, भाव तो मीन अच्छा लगता है, प्रिय होर, मुरली में मुरलीधर में कृष्ण, अधरान मीन अधरों पर, भावार्थ। अब इसका भावार्थ समझ लेते हैं। ये थे हमारा इसमें आए कठिन शब्द। तो श्री कृष्ण के प्रति प्रेमा भक्ति। अब अब रसखान जी अब तीसरे दोहे में क्या कर रहे हैं कि श्री कृष्ण के प्रति प्रेमा भक्ति रखने वाली कोई गोपी अपनी सखी से कहती है, प्रेमा भक्ति रख रही है कोई सखी, कोई गोपी अप, अपने श्री कृष्ण के प्रति सखी कहती है कि हे प्रियतम, कि मैं प्रियतम कृष्ण की रूप सभी को अपने शरीर पर धारण करना चाहती हूँ। मैं प्रियतम कृष्ण की रूप सभी को अपने शरीर पर धारण करना चाहती हूँ। एक बार फिर से रिपीट करती हूँ कि श्री कृष्ण के प्रति प्रेमा भक्ति है। तीसरे सवैये में क्या है? प्रेमा भक्ति श्री कृष्ण के प्रति, किसकी? रसखान की। रखने वाली कोई गोपी अपनी सखी से कहती है कि मैं प्रियतम कृष्ण की रूप छवि को अपने शरीर पर धारण करना चाहती हूँ।
अब कृष्ण की रूप छवि को धारण करना चाहती हूँ। इस कारण मैं अपने सिर पर मोर पंखों का मुकुट धारण करूँगी। इसी कारण मैं अपने सिर पर पंख, मोर पंखों का मुकुट धारण करूँगी और गले में घुघुची की माला पहनूँगी। घुघुची को कोई होता होगा कुछ, घुघुची की माला पहनूँगी। मैं शरीर पर पीला वस्त्र मीन फूलों की फूलों की बनमाला पहनूँगी और मैं शरीर पर क्या करूँगी, पीला वस्त्र धारण पहनकर कृष्ण के समान ही हाथी में, हाथ में लाठी लेकर अर्थात उन्हीं के भेष में ग्वालों के साथ वन वन में गायों के साथ पीछे फिरूँगी और अर्थात गाय चराऊँगी। जो जो बातें उन अन, उन आनंद के भंडारण कृष्ण को, जो जो बातें उन आनंद के भंडार कृष्ण को अच्छी लगती हैं, वे सब मैं करूँगी और तेरे कहने पर कृष्ण की तरह ही वेशभूषा, स्वांग, दिखावा, व्यवहार आदि करूँगी। रसखान कवि के अनुसार उस गोपी ने कहा कि लेकिन मैं मुरलीधर कृष्ण की मुरली को अपने ओठों पर कभी धारण नहीं करूँगी। अब रसखान कवि के अनुसार उस गोपी ने क्या कहा कि मैं मुरलीधर कृष्ण की मुरली को अपनी ओठों पर कभी धारण नहीं करूँगी, क्योंकि वह मुरली तो उसके लिए सौतन के समान है। क्योंकि वह मुरली जो थी उसकी सौतन के समान थी, सौतन के समान, क्योंकि वो उस मुरली को ही बजाता रहता था, उनकी तरफ देखता ही नहीं था और मुरली बजाता रहता था चौबीस घंटे। तो वह मुरली को क्या कहा है, सौतन का समान कहा है। तो ये थी उसकी व्याख्या। आइए जानते हैं इसमें प्रश्न क्या बनते हैं। गोपी श्री कृष्ण की किस रूप छवि को धारण करना चाहती थी? किस रूप छवि को धारण करना चाहती थी छात्रों? गोपी अपने सिर पर मोर पंखों का मुकुट, गले में घुंघू धुंघुची की माला, पीताम्बर ओढ़ना, हाथी हाथ में लाठी और गायों के साथ घूमना, ये रूप छवि धारण करना चाहती थी, यही रूप छवि धारण करना चाहती थी। गोपी के ऐसे आग्रह से उसका कौन सा भाव व्यक्त हुआ? गोपी जो थी, वो गोपी के ऐसा करने से आग्रह कर मीन ऐसा करने से उसका कौन सा भाव व्यक्त हो, हो रहा है?
गोपी के ऐसे आग्रह से उसका श्री कृष्ण के रूप छवि के प्रति अनुराग भाव, क्या भाव, कौन सा भाव? अनुराग भाव तथा प्रेमा भक्ति की दृढ़ता का भाव व्यक्त हुआ है। गोपी के ऐसे आग्रह करने से उसका श्री कृष्ण की रूप छवि के प्रति अनुराग भाव तथा प्रेमा भक्ति की दृढ़ता का भाव व्यक्त हुआ है। तो ये थे दो प्रश्न। तीसरे प्रश्न की ओर चलते हैं। गोपी श्री कृष्ण की मुरली को अपने अधरों पर क्यों नहीं रखना चाहती थी? अधर होते हैं छात्रों ओंठ। श्री गोपी श्री कृष्ण की मुरली को अपने अधरों पर क्यों नहीं रखना चाहती थी? अधर होते हैं ओंठ, क्यों नहीं रखना चाहती थी? क्योंकि श्री कृष्ण पर मुरली ने अपना सारा पूरा हक जमा रखा था। क्योंकि श्री कृष्ण पर मुरली ने अपना पूरा हक जमा रखा था। वे मुरली बजाते समय गोपियों की ओर ध्यान ही नहीं देते थे। जब श्री कृष्ण मुरली बजाते थे तो वह गोपियों की तरफ ध्यान ही नहीं देते थे। इसलिए ईर्ष्या भाव, जेलसी के कारण गोपी मुरली को अपने अधरों पर नहीं रखना चाहती, अपने ओंठों पर नहीं रखना चाहती। जेलसी हो रही है उसको मुरली से, तो उसके कारण वह अपने अधरों पर नहीं रखना चाहती। स्वांग करूंगी से क्या आशय है? स्वांग करूंगी से क्या आशय है? इसका आशय ये है कि मैं वेशभूषा और व्यवहार आदि का अभिनय करना, रूप छवि की वैसी ही नकल करना। मीन इसका आशय ये है, इसका भाव, कहने का भाव ये है कि मैं वेशभूषा मीन कपड़े वस्त्र और व्यवहार आदि का अभिनय करना, रूप छवि की वैसी ही नकल करना। गोपी भी कृष्ण का स्वांग करना चाहती थी, अपनी अनन्य प्रेमा भक्ति दिखलाना चाहती थी, अपनी जो अन, श्री कृष्ण के प्रति अनन्य प्रेमा भक्ति दिखलाना चाहती थी। ये था प्रश्न सवैये का, तीसरे का सवैये का भावार्थ और प्रश्नों सहित प्रश्न उत्तर, शब्दार्थ सहित प्रश्न उत्तर। तो छात्रों, आपको ये मेरा वीडियो अगर पसंद आता है तो लाइक ज़रूर कर दिया करो, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। मिलते हैं नेक्स्ट सवैये में।